अमेजन पर पेंटिंग्स कैसे बेचते हैं अमेजन हैंडमेट आप यहाँ देख सकते हैं यह सभी पेंटिंग्स हैं जो यहाँ पर लिस्टेड हैं यहाँ पर आपको खुद को रेजिस्टर करना होगा अपने पेंटिंग्स के फोटोग्राफ भेजने होते हैं Approval मिलने के बाद आपकी Paintings यहां पर Listed हो जाती है, जो भी आपकी Paintings बिकेगी उस पर कुछ percentage Amazon Handmade रगता है, इसमें Register करते समय दो Option होता है, इसमें Register करने के लिए आप यहां नीचे आएंगे, यहां आपको Sell Product on Amazon पर क्लिक करना है, यहां पर आपको Read the Biggest Guide to Selling Amazon पर क्लिक करना है, स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, यहां पर दो प्लांस होते हैं, एक Individual होता है, एक Professional होता है, इंडुविज्वल उनके लिए होता है, जो नए-ने होते हैं, और Professional उनके लिए होता है, जिनकी Paintings ज़्यादा विक्ती है, इंडुविज्वल और Professional एकाउंट में अंतर सिर्फ यह होता है, इंडुविज्वल एकाउंट आप फ्री में बना सकते हैं, लेकिन आपका जो भी Paintings बिक्एगा, उस हर एक Paintings के पीछे, Amazon को आपको Percentage देना होता है, और जो Professional एकाउंट होता है, उसमें एकाउंट बनात समय ही मंथली आपको कुछ Charges लिया जाता है, लेकिन Paintings के पीछे कोई Charges नहीं लिया जाता है, यह उनके लिए Best होता है, जिनकी एक महिने में 40 से भी ज़्यादा Painting बिक्ती है, अगर 40 से कम Painting बिक रहे हैं, तो उनके लिए Individual ही अच्छा रहता है